तो हेलो एवरीवन, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है फिर सब सभी लोग का हमारे इस न्यू वीडियो में। तो दोस्तों बेसिकली आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम SSB constable tradesman की आपकी जो वैकेंसी रिलीज की गई थी हाल ही में सोलह सौ तिरासी पोस्ट की दोस्तों जो वैकेंसी थी, सोलह सौ तिरानवे पोस्ट की सॉरी जो वैकेंसी आपको रिलीज की गई थी, अगर आपने भी इसके फॉर्म को फिलअप किया था और रिटन एग्जामिनेशन जो ट्वेंटी सिक्स तारीख से स्टार्ट था, यानी छब्बीस दिसंबर से अगर आपने पेपर इसका दिया था, तो आप सभी लोगों के लिए इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जैसे सभी लोग परेशान हैं ऑफिशियल आंसर की आने के बाद छब्बीस तारीख वालों को ऑफिशियल आंसर की आ गई है, उसके बाद सत्ताईस तारीख वालों को भी आ जाएगी। तो अब जो समस्या है सबसे इंपॉर्टेंट वो ये है कि आपका जो ऑफिशियल रिजल्ट है, रिजल्ट जो है वो किस दिन जारी किया जाएगा, कितने कैंडिडेट्स को बुलाया जाए, क्योंकि काफ़ी सारे लोग अपना आंसर की देख लिए हैं और उनको पता चल चुका है कि उनका स्कोर क्या है, ठीक है। और उसके बाद आपका सेफ स्कोर यानी कि कट ऑफ जो जाएगा, यानी कट ऑफ कितना जाएगा, कितने नंबर पर आप ट्रेड टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा, तो ये सारी चीज़ों के ऊपर हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। सबसे पहले चीज़ मेरे भाई कि अगर आपने भी इस फॉर्म के वैकेंसी को, इस वैकेंसी के फॉर्म को फिलअप किया था और रिटन टेस्ट दिया था, तो आप सभी लोगों के लिए सबसे पहले अगर मैं बात करूँ कि सेफ स्कोर के बारे में जानी बहुत ज़रूरी है, ठीक है। सेफ स्कोर के बारे में, अब सेफ स्कोर है क्या? सेफ स्कोर it means कि आपका जो आंसर किया है, तो आंसर की आने के बाद आपका कितने नंबर रहे कि आप ट्रेड टेस्ट की तैयारी करनी स्टार्ट कर दो, ठीक है। तो बेसिकली मेरे भाई अगर आप आ, पेपर दिए हो और स्कोर आपका अराउंड, ध्यान दीजिएगा कि अराउंड अगर आपका स्कोर 50 के आसपास है, यानी 50 के आसपास अगर आपका स्कोर टच कर रहा है, 50 टच कर रहा है, ठीक है, तो it means कि आप कहीं ना कहीं ये मान करके चलो कि आपका ट्रेड टेस्ट होगा, ठीक है। ट्रेड टेस्ट में कोई समस्या नहीं होगी, ट्रेड टेस्ट आपका हंड्रेड परसेंट होगा अगर फिफ्टी प्लस आपका स्कोर है तो, फिफ्टी के अराउंड स्कोर है तो। इसके अकॉर्डिंग अगर मैं बात करूँ तो स्पेशली इसमें से जनरल की अगर मैं निकाल दूँ, स्पेशली जनरल का अगर स्कोर चाहिए तो जनरल का 55 प्लस अगर स्कोर है तो आप आराम से जाओगे ट्रेड टेस्ट देने के लिए, आप बिल्कुल परेशान ना हो, ठीक है। इसके साथ में आपका अब जो है रिजल्ट डेट के रिजल्ट डेट का आपका जारी किया जाएगा, तो रिजल्ट बेसिकली दोस्तों मैं बात करूँ तो रिजल्ट आपका 10 जनवरी के आसपास आपका रिजल्ट जारी किया जाएगा। ध्यान रखिएगा 10 जनवरी के आसपास दोस्तों जो है आपका आपका जो रिजल्ट है ये जारी किया जाएगा 10 जनवरी के आसपास, ठीक है। तो इसके अलावा जो सेफ स्कोर में एक और चीज़ इंपॉर्टेंट थी कि जैसे किसी किसी का कहना है कि मेरा ई डब्ल्यू एस कैटेगरी है, किसी का एस सी है, एस टी है, भाई इससे कोई मतलब नहीं है। पहली चीज़ की इस बार सीट कम है तो आपकी जो 1515 पोस्ट की वैकेंसी थी उसमें भी आपका सेम यही हाल हुआ था कि आपके अराउंड जो कैंडिडेट्स थे उन्नीस हज़ार कैंडिडेट्स को बुलाया गया था, ठीक है। उन्नीस हज़ार कैंडिडेट्स को बुलाया गया था किसके लिए, तो ट्रेड टेस्ट के लिए। उन्नीस हज़ार में से फिर आपके पाँच हज़ार छः हज़ार कैंडिडेट्स बुलाए गए मेडिकल के लिए। तो सोच लो कि पाँच हज़ार जब कैंडिडेट्स यहाँ बुलाए गए हैं और यहाँ पे उन्नीस हज़ार बुलाए गए हैं तो इसके बीच में डिफरेंस कितना हो गया। और ट्रेड टेस्ट में ऐसा है कि ट्रेड टेस्ट जब आप देने जाओगे तो आपको पता चलेगा कि ट्रेड टेस्ट में अगर हंड्रेड का अगर एक बैच बुलाया गया है तो हंड्रेड में से आपके अराउंड जो है सत्तर अस्सी अस्सी नब्बे कैंडिडेट्स, अस्सी किसी किसी में तो आ, दो चार को छोड़ करके बाकी सारे क्वालिफाई कर जाते हैं, ठीक है। तो ये आपका रेशियो रहता है वहाँ पे। तो ट्रेड टेस्ट में बहुत कम ही लोग छटते हैं, जो छटते हैं वो अपने गलती की वजह से छटते हैं। तो अराउंड आप ये मान करके चलो कि आपका अगर स्कोर इतना है तो आप ट्रेड टेस्ट देने जाओगे, लेकिन अगर मैं फाइनल की बात कर लूँ कि फाइनल का आपका कितना बार सिलेक्शन हो पाएगा, तो अराउंड अगर 75 के आसपास आपका स्कोर है, 75 के अगर आसपास स्कोर आप टच कर रहे हो तो आप अपने अपने सिलेक्शन की भी उम्मीद रख सकते हो, ठीक है।
तो बेसिकली दोस्तों ये इंपॉर्टेंट चीज़ें थी जो कि आपके साथ में शेयर करने चाह रहा था। तो बेसिकली जाओ जाकर के फटाफट अगर आपने अभी तक अपना आंसर की चेक नहीं किया तो चेक करो और बताओ कि आपका स्कोर कितना है। और इस बार आपको सिलेक्शन लेना ही है, हंड्रेड परसेंट एक सीट आपकी पक्की हो जाएगी अगर आपने स्कोर अच्छा खासा सेवेंटी फाइव प्लस अगर स्कोर आपने कर रखा है तो। तो बेस्ट ऑफ लक दोस्तों, जाकर के स्कोर अपना कमेंट करो कितना आपका स्कोर हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो धन्यवाद, जय हिंद।